सुपरस्टार शाहरुख खान इन दिनों अपनी नई फिल्म डोंकी को लेकर सुर्खियों में छाए हैं, जो सिनेमाघरों में दस्तक दे चुकी है। रिलीज के बाद इस मूवी को लोगों से जबरदस्त रिस्पांस मिल रहा है। क्रिटिक्स से लेकर ऑडियंस सभी फिल्म की तारीफ कर रहे हैं। आज हम आपको शाहरुख खान की 30 साल पुरानी एक ब्लॉकबस्टर फिल्म से जुड़ा एक दिलचस्प किस्सा बताते हैं। दरअसल नब्बे के दशक में किंग खान की एक मूवी रिलीज हुई थी, जिसके लिए वो मेकर्स की पहली पसंद नहीं थे। साल उन्नीस सौ तिरानवे में शाहरुख खान की फिल्म Baazigar ने सिनेमाघरों में दस्तक दी थी। ये मूवी न सिर्फ बॉक्स ऑफिस पर बड़ी सफल साबित हुई, बल्कि इसने शाहरुख खान को भी सुपरस्टार बना दिया था। लेकिन किंग खान से पहले Baazigar Salman Khan को ऑफर हुई थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया था। ये खुलासा खुद सलमान खान ने किया था। कुछ समय पहले सलमान खान ने बताया था कि अब्बास मस्तान ने उन्हें Baazigar ऑफर की थी, लेकिन उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था। हालांकि सलमान खान ने इसके पीछे की वजह का भी खुलासा किया था। सलमान खान ने बताया, मुझे Baazigar की कहानी बहुत पसंद आई थी, लेकिन मुझे लगा कि लीड कैरेक्टर बहुत निगेटिव है, तो मैंने अब्बास मस्तान से कहा कि इसमें माँ का कैरेक्टर डाल दो। ये सुनने के बाद दोनों डायरेक्टर मुझ पर हंसते हुए चले गए। सलमान खान का कहना था कि Baazigar में मां का किरदार रखने का सजेशन उनके पिता सलीम खान ने दिया था। इसके बाद अब्बास मस्तान ने शाहरुख खान को Baazigar के लिए कास्ट कर लिया। रिलीज के बाद ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर छा गई थी और मेकर्स को मालमाल कर दिया था। अब्बास मस्तान के निर्देशन में बनी Baazigar में शिल्पा शेट्टी और काजोल ने भी अहम भूमिका निभाई थी। इसमें शाहरुख खान ने अपनी एक्टिंग से फैंस का दिल जीत लिया था और वो बॉलीवुड के Baazigar बन गए थे। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।